दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है प्रभात और आप देख रहे हैं नेट एडू चैनल। दोस्तों आज के वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं लोकतंत्र के बारे में। चलिए टॉपिक बता देता हूं सबसे पहले कि कौन-कौन सा टॉपिक पर हम लोग आज के वीडियो में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे लोकतंत्र के अर्थ के बारे में, यानी कि लोकतंत्र का अर्थ क्या होता है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लोकतंत्र की परिभाषा क्या होती है, कौन-कौन से विद्वानों ने क्या परिभाषाएं दी हैं। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लोकतंत्र के प्रकार के बारे में कि लोकतंत्र कितने प्रकार का होता है। फिर हम लोग पढ़ेंगे लोकतंत्र के गुण और दोष के बारे में। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे लोकतंत्र के सिद्धांत के बारे में। लोकतंत्र के कुछ सिद्धांत भी हैं, जैसे जो है न्याय जो है और भी बहुत चीज़ें सिद्धांत हैं। उन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग आज के वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं हम लोग लोकतंत्र का अर्थ क्या होता है। देखिए, लोकतंत्र को अंग्रेजी में Democracy कहा जाता है। Democracy जो शब्द है वो मूल रूप से ग्रीक भाषा के डेमोक्रेसिया शब्द से लिया गया है, जो कि डेमोक्रेसिया जो शब्द है वो दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है। एक है डेमोस और दूसरा है क्रेटस। इन दोनों को मिला करके डेमोक्रेसिया शब्द बना हुआ है। तो डेमोस का मतलब होता है जनता और क्रेटस का मतलब होता है शासन। तो इससे डेमोक्रेसिया का मतलब अर्थ निकल करके आता है कि जनता का शासन, यानी डेमोक्रेसिया का मतलब क्या हुआ, जनता का शासन। तो इसी तरह से डेमोक्रेसिया शब्द से मिलकर के बना है Democracy. तो Democracy शब्द का भी मतलब हुआ जनता का शासन, यानी लोकतंत्र का मतलब हुआ जनता का शासन। अब चलिए हम लोग जानते हैं लोकतंत्र की परिभाषा के बारे में। देखिए, डायसी ने लोकतंत्र की परिभाषा करते हुए लिखा है कि लोकतंत्र शासन का वह प्रकार है जिसमें प्रभुत्व शक्ति समष्टि के रूप में जनता के हाथ में रहती है, जिसमें जनता शासन संबंधी मामले पर अपना अंतिम नियंत्रण रखती है तथा यह निर्धारित करती है कि राज्य में किस प्रकार का शासन सूत्र स्थापित किया जाए। मतलब लोकतंत्र का मतलब होता है जनता का शासन। अब जनता जिस तरह से चाहती है उसी तरह से शासन होना चाहिए राज्य में।
राज्य के प्रकार के रूप में लोकतंत्र शासन की ही एक विधि नहीं है, अपितु वह सरकार की नियुक्ति करने, उस पर नियंत्रण रखने तथा इसे अपदस्थ करने की विधि भी है। मतलब अगर जनता चाहे तो उस यानी जो सरकार अभी है उसको भी अपदस्थ कर सकती है और जनता जो है अपने शासक को नियुक्त कर सकती है और उस पर नियंत्रण भी रख सकती है और ज़रूरत पड़ने पर उसे जो है अपना शासक के रूप में जो बनाए हैं उसे हम हटा भी सकते हैं। अब चलिए अब्राहम लिंकन की लोकतंत्र की परिभाषा को लें तो अब्राहम लिंकन ने कहा है कि लोकतंत्र शासन का वह शासन है जिसमें शासन जनता का, जनता के लिए और जनता द्वारा हो। अब मतलब अब्राहम लिंकन जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे, उन्होंने कहा है कि जनता यानी जो लोकतंत्र है उसे जनता का, जनता के लिए या जनता द्वारा शासन ही लोकतंत्र कहलाता है। इन परिभाषाओं को अस्वीकार करते हुए कुछ विचारक लोकतंत्र को शासन तक ही सीमित न रहकर इसे व्यापक अर्थ में देखने की बात कहते हैं। एक विचारक हैं गिडिंस, इन्होंने कहा है कि प्रजातंत्र केवल सरकार का ही रूप नहीं है, वरन राज्य और समाज का रूप अथवा इन तीनों का मिश्रण भी है। मैक्सी ने इसे और भी व्यापक अर्थ में लेते हुए लिखा है कि बीसवीं सदी में प्रजातंत्र से तात्पर्य एक राजनीतिक नियम, शासन की विधि व समाज के ढांचे से ही नहीं है, वरन यह जीवन के उस मार्ग की खोज है जिसमें मनुष्यों की स्वतंत्र और ऐच्छिक बुद्धि के आधार पर उसमें अनुरूपता और एकीकरण लाया जा सके। डॉक्टर बेनी प्रसाद ने तो लोकतंत्र को जीवन का एक ढंग माना है। ब्राइस कहते हैं, ब्राइस ने परिभाषा दिया है, वह कहते हैं कि सरकार का वह रूप जिसमें योग्यता प्राप्त नागरिकों को बहुमत की इच्छा के अनुसार शासन करना होता है। इनका मानना है कि योग्यता प्राप्त व्यक्तियों की संख्या कम से कम तीन चौथाई अवश्य होनी चाहिए, जिससे सामान्य नागरिकों का भौतिक बल उसकी मतदान शक्ति के बराबर बना रहे। लोकतांत्रिक व्यवस्था जनता की वह इच्छा शक्ति है जिसमें शासक की नियुक्ति राज्य में निवास करने वाली जनता के बहुमत की सहमति के आधार पर होती है, जो जनता के कल्याण को ध्यान में रखते हुए शासन का संचालन करता है।
एक माइकल मूर हैं, उन्होंने कहा है कि एक देखा जाने वाला खेल नहीं है, यानी कि लोकतंत्र एक देखा जाने वाला खेल नहीं है, यह एक सहभागिता वाली घटना है। यदि हम इसमें भाग नहीं लेते हैं तो लोकतंत्र का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। इसी प्रकार सारटोरी ने कहा है कि लोकतांत्रिक युग को प्रजातांत्रिक भ्रांति का युग कहा है, क्योंकि लोकतंत्र राजनीतिक सिद्धांतों की सबसे भ्रमपूर्ण धारणा है। लोकतंत्र केवल सरकार को चुनने अथवा शासन प्रणाली का एक तरीका ही नहीं है, बल्कि इसे एक तरह का समाज तथा जीने का तरीका, एक आदर्श अथवा एक उद्देश्य के रूप में परिभाषित किया गया है। आधुनिक युग में लोकतंत्र न केवल प्रशासनिक पक्ष है, बल्कि सामाजिक, आर्थिक अथवा राजनीतिक आदि सभी पक्षों का वर्णन करता है। यह व्यक्तियों की समानता, सुरक्षा व स्वतंत्रता पर बल देता है। अब चलिए जानते हैं लोकतंत्र के प्रकार। देखिए, लोकतंत्र के कितने प्रकार होते हैं। लोकतंत्र को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, जिसमें पहला है प्रत्यक्ष लोकतंत्र और दूसरा है अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, यानी डायरेक्ट Democracy और इनडायरेक्ट Democracy. देखिए, प्रत्यक्ष लोकतंत्र क्या होता है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र वह है जिसमें राज्य की इच्छा या संकल्प जनसभा में लोगों या लोगों के लिए कार्य करने वाले चयनित प्रतिनिधियों के माध्यम से प्रत्यक्ष या तत्क्षण व्यक्त किया जाता है। प्रत्यक्ष लोकतंत्र में जनता सार्वजनिक हित के मुद्दों पर प्रत्यक्ष रूप से अपना मत व्यक्त करती है। यह केवल छोटे राज्यों में ही संभव हो सकता है। यहाँ जनता अपने मत व्यक्त करने के लिए एक स्थान पर एकत्रित हो सकती है। जैसे लोग एक स्थान पर एकत्रित होकर के अपना नेता चुनते हैं तो उसको जो है डायरेक्ट Democracy यानी कि प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहा जाता है। यह पद्धति प्राचीन ग्रीक शहरों में अपनाई जाती थी और वर्तमान समय में यह स्विट्जरलैंड के केवल चार प्रांतों में प्रयोग में है। मतलब एक जगह जमा होकर के सारी जनता अपने नेता को चुनती है डायरेक्टली, तो उसे हम लोग प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं। अब अप्रत्यक्ष लोकतंत्र क्या होता है? तो देखिए, अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र वह है जिसमें सभी लोग अथवा उनमें से कुछ लोग स्वयं द्वारा सामयिक रूप से चयनित प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन का संचालन करते हैं। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में राज्य की इच्छा जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से व्यक्त नहीं की जाती, बल्कि उनके द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के माध्यम से, जिन्हें उन्होंने विचार करने और निर्णय लेने की शक्ति प्रदान करते हैं। जैसे हम लोग क्या करते हैं कि इनडायरेक्ट रूप से अपना नेता चुनते हैं, मतलब जो है हम लोग वोटिंग करते हैं तो डायरेक्टली जो है हम लोग चयन लोगों का नहीं कर सकते हैं। वो लोग जो हैं सीएम जैसे बनते हैं हमारे तो राज्य के, तो वो क्या करते हैं, डायरेक्ट सीएम कैंडिडेट के रूप में दिखाई देते हैं, लेकिन हर क्षेत्र में अलग-अलग लोग कैंडिडेट होते हैं। अगर उस पार्टी का जो है बहुमत, अगर उस पार्टी वाले बहुमत आ जाती है, उस पार्टी का बहुमत अगर आ जाता है, तो उसी पार्टी का सीएम यानी जो कैंडिडेट सीएम बनाया गया है उसी को सीएम बना दिया जाता है। वास्तव में विस्तृत और जटिल समाज में जहां लोगों की संख्या बहुत अधिक होती है और राज्य का क्षेत्रफल भी विस्तृत होता है, वहां प्रत्यक्ष लोकतंत्र संभव नहीं हो सकता है। वर्तमान समय में अप्रत्यक्ष लोकतंत्र सर्वाधिक लोकप्रिय है और सभी लोकतांत्रिक देशों में प्रचलित है। भारत का लोकतंत्र भी इसके उदाहरणों में से एक है। भारत में भी अप्रत्यक्ष लोकतंत्र है, मतलब डायरेक्ट हम लोग एक जगह जमा होकर के अपना नेता नहीं चुन सकते हैं। अब देखिए लोकतंत्र के गुण कौन-कौन से गुण हैं। देखिए, पहला गुण है शासक जन कल्याण के प्रति सजग, अनुक्रियाशील तथा जागरूक रहना। दूसरा गुण है जन शिक्षण का श्रेष्ठतम माध्यम है। तीसरा गुण है लोकतंत्र का सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक सुधार के लिए समुचित वातावरण की व्यवस्था होती है। अगला गुण है उच्च कोटि का राष्ट्रीय चरित्र विकसित करने में सहायक है। पांचवा गुण है स्वावलंबन व व्यक्तिगत उत्तरदायित्व की भावना का विकास करता है। अगला है देशभक्ति का स्रोत है। फिर अगला है क्रांति से सुरक्षा प्रदान करता है। जो लोकतंत्र है वो होने वाले क्रांति से सुरक्षा प्रदान करता है। अगला है शासन कार्यों में जन सहभागिता की व्यवस्था रहती है। कोई भी शासन कार्य है उसमें बहुत सारे लोग लोगों की सहभागिता होती है। कोई एक व्यक्ति मिल करके जो है कोई भी निर्णय नहीं ले सकता है, मतलब कोई एक व्यक्ति निर्णय नहीं ले सकता है, उसे और लोगों से भी विचार परामर्श करना पड़ता है। अगला है व्यक्ति की गरिमा का सम्मान तथा समानता का आदर्श प्रस्तुत करता है। तो ये है लोकतंत्र के गुण। लोकतंत्र प्रणाली के उपरोक्त गुण यह स्पष्ट करते हैं कि इस व्यवस्था में कोई भी व्यक्ति यह शिकायत नहीं कर सकता कि उसे अपनी बात कहने का अवसर नहीं मिला है, क्योंकि लोकतांत्रिक व्यवस्था का पहला काम यही है कि वह जनता को अपनी बात कहने के अधिकाधिक अवसर दे तथा जनता की जिज्ञासा का समाधान करे। अब लोकतंत्र के दोष क्या क्या हैं तो देखिए, लॉर्ड ब्राइस ने इसके लोकतंत्र के दोष बताए हैं। देखिए, शासन व्यवस्था या विधान को विकृत करने में धन बल का प्रयोग होता है। ये तो बात सही है कि कोई भी शासन व्यवस्था जो है अपना, मान लीजिए कोई शासक बनना चाहता है तो वो अपने धन का प्रयोग करके लोगों से वोट भी ले सकता है। अगला दोष है राजनीति को कमाई का पेशा बनाने की ओर झुकाव किया जा रहा है। आजकल राजनीति जो है उसको एक पेशे की तरह बना दिया गया है, एक बिजनेस की तरह बना दिया गया है, जिससे काफ़ी ज़्यादा कमाई कर रहे हैं। अगला है शासन व्यवस्था में अनावश्यक व्यय। फिर अगला है समानता के सिद्धांत का अपव्यय और प्रशासकीय पटुता या योग्यता के उचित मूल्य को आंका जाना। अगला है दलबंदी या दल संगठन पर अत्यधिक बल। फिर अगला है विधानसभाओं के सदस्यों तथा राजनीतिक अधिकारियों द्वारा कानून पास कराते समय वोटों को दृष्टि में रखना और समुचित व्यवस्था के भंग को सहन करना। लोकतंत्र की सैद्धांतिक व्यवस्था को व्यवहारिक रूप में देखने में आने वाली कठिनाइयों के कारण ही प्लेटो और अरस्तु ने इस प्रणाली को शासन का विकृत रूप बतलाया है। कोई भी विचार सैद्धांतिक श्रेष्ठता के कारण ही व्यवहार में श्रेष्ठतर नहीं रह जाता है।
लोकतंत्र की अव्यवहारिकता के कारण ही आलोचक यह कहते हैं कि लोकतंत्र के सिद्धांत अत्यधिक आदर्शवादी और कल्पनावादी हैं। व्यवहार में लोकतंत्र शासन कार्य का भार संपूर्ण जनता पर आधारित करके निर्धनतम, अनभिज्ञतम तथा अयोग्यतम लोगों का शासन हो जाता है, क्योंकि आम जनता का शासन की पेचीदगियों से अनभिज्ञ ही नहीं होती है, बल्कि शासन करने के योग्य भी नहीं होती है। अतः दोष व्यवस्था में नहीं है, इस व्यवस्था को क्रियान्वित करने में सम्मिलित शासनकर्ताओं और शासितों में होते हैं। वस्तुतः व्यवहार में लोकतंत्र में यह दोष इसलिए आ जाते हैं कि उसे व्यवहार में लाने वाले लोग अपने को उस स्तर का नहीं रख पाते हैं जिस स्तर की लोकतंत्र की सफलता के लिए आवश्यक होती है। परंतु लोकतंत्र के आलोचकों को एक बात तो माननी होगी कि इस प्रणाली के इन दोषों के बावजूद यह प्रणाली अन्य सभी प्रणालियों से श्रेष्ठतर है। यही कारण है कि लोकतंत्र के अनेक राज्यों में, जो है दुनिया के अनेक राज्यों में लोकतंत्र व्यवस्था को कुछ महत्वाकांक्षी राजनेताओं द्वारा उखाड़ फेंकने के बाद भी इसके स्थापना के फिर से प्रयत्न होते रहे हैं। अनेक समाजों में नागरिकता क्रांति तक का सहारा लेकर पुनः लोकतांत्रिक शासन स्थापित करते रहे हैं। अब चलिए जानते हैं लोकतंत्र के सिद्धांत। भारतीय लोकतंत्र में चार मूलभूत सिद्धांत हैं: स्वतंत्रता, समानता, बंधुता और न्याय। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कहा गया है कि इन आधारभूत सिद्धांतों के अतिरिक्त, जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि लोकतंत्र में आत्मसम्मान की भावना, सहयोग और उत्तरदायित्व की भावना आदि विचार भी समाहित हैं। चलिए जानते हैं कि लोक स्वतंत्रता का सिद्धांत क्या है। देखिए, जब कोई स्वतंत्रता की बात करता है तो उसका आशय विचार, क्रिया, अभिव्यक्ति, गतिविधि की स्वतंत्रता से होता है। यह एक स्वतंत्र वातावरण है जिसमें व्यक्ति अपनी अंतर्निहित शक्तियों को पहचानने और स्वयं को अभिव्यक्त करने के लिए प्रोत्साहित होता है। लचीले और स्वतंत्र वातावरण में ही व्यक्ति के व्यक्तित्व का अधिकतम विकास संभव है। लोकतंत्र में व्यक्तियों को बाहरी शक्तियों और अवांछित दबावों से मुक्त रहना चाहिए ताकि उनका अंतर्मन उनके व्यवहार और चरित्र का समुचित आकलन कर सकेगा।
अगला है समानता का सिद्धांत। मानव की मौलिक विशेषताओं और गुणों की दृष्टि से सभी व्यक्ति जन्म से ही समान है, लेकिन दूसरी तरफ प्रत्येक व्यक्ति अपनी बुद्धि, अभिरुचि, शारीरिक क्षमताओं आदि के रूप में विशिष्ट है। इस प्रकार समानता व्यक्ति के संबंध में अनुभवजन्य सामान्यीकरण नहीं है, बल्कि एक नैतिक आदेश है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी सामर्थ्य के अधिकतम विकास और सुधार के लिए समान अवसर प्राप्त करने का अधिकार है। व्यक्तिगत भिन्नता के बावजूद प्रत्येक व्यक्ति को जीवन जीने, सीखने और अपने उद्देश्य प्राप्ति के लिए प्रयास करने के लिए समान अवसर प्राप्त करने का अधिकार है। अगला सिद्धांत है भ्रातृत्व यानी कि बंधुता का सिद्धांत। आस्था और जीवन शैली की भिन्नता होते हुए भी राष्ट्र में एक दूसरे का सम्मान और सहयोग करते हुए साथ साथ रहने की व्यापक विचारधारा ही भ्रातृत्व है या बंधुता है। भ्रातृत्व की भावना लोकतंत्र की मुख्य आधार है। जब तक व्यक्ति यह अनुभव नहीं करेंगे कि वे सभी समान मानवता से संबंधित हैं, वे दूसरों के प्रति सहानुभूति और सहयोग का अनुभव नहीं कर सकते, जो कि लोकतंत्र की मुख्य विशेषता है। अतः व्यक्ति के जीवन और विकास के क्षेत्र में जाति, रंग, धर्म, भाषा, क्षेत्र, जन्म और लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। प्रेम, स्नेह, सहयोग, सहानुभूति, समझ आदि भ्रातृत्व के स्वाभाविक सिद्धांत हैं जो लोकतंत्र की सफलता के लिए अति आवश्यक हैं। अगला सिद्धांत है न्याय। उपर्युक्त मूल्यों के परिणाम स्वरूप यह स्वाभाविक है कि व्यक्ति को न्याय का अधिकार है। किसी भी व्यक्ति को किसी अवसर से वंचित नहीं रखा जा सकता है और न ही उन्हें जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में लाभ प्राप्त करने हेतु प्रयास करने से रोका जा सकता है। अनुचित अथवा अवैध आधारों पर व्यक्तियों में भेद नहीं किया जा सकता। यदि किसी के साथ धर्म, जाति, संप्रदाय अथवा लिंग के आधार पर भेदभाव किया जाता है तो वह इस अन्याय के विरुद्ध न्यायालय में आवाज़ उठा सकता है और अपने लिए न्याय की मांग कर सकता है। तो दोस्तों, ये थे लोकतंत्र के कुछ सिद्धांत। तो वीडियो अगर अच्छे से समझ में आया हो यह टॉपिक तो लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।